हाई फ्रेंट्स वल्कम तो माच याट्योप चानल आज का स्माइक पतानों एक लेटेस और अप्डेट नीज है गवर्नमेट अफ करनाटा की तरफ से जो कि एक गाइडलाइन से रिलेस कर दी गई है फ्री एलेक्ट्रिसिटी के रिलेटेट क्या गईडलाइन से वाज हम सुझें वीडियो का आगे बढ़ाएंस पिल अगर आप देख पर देख पर देख पर शार्प सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको ब्लाक लारप सब्सक्राइब को आप्शन श्रास पे चल्द से क्लिक कर दे तो चलिए उसोड़ेगा बढ़ाएंस चाहिए फ्री एलेक्ट्रिसिटी स्कीम के लिए स्टेट में पूरे करनाड़ा का स्टेट में वह यहाँ पर दिटेल्स दिया गया है करनाड़ा गवर्मेंट ऑन मंडे शूट गाडलाइनस टु आवेल फ्री एलेक्रिसि है यह इसको ग्रोहा जोटी स्कीम का नाम दिया गया है या पिदि किया ओन मंडे ता करनाड़ा गवर्मेंट इसू गाडलाइनस टु अवेल फ्री एलेक्रिसिटी अंडर दा ग्रोहा जोटी स्कीम रजिस्ट्रेंग ऑन दा सेवा सिंदु पोटल हाज बिन मेट कंपल्सरी अगर आपको यह फ्री यूनिट फ्री चाहिए आपको यह फ्री स्कीम है जोती स्कीम का अगर आपको लाग उठाना है फाइदा उठाना है तो आपको फॉर्स्ट्ली सेवा सिंदु पोटल में रजिस्ट्र करना होगा उसके बाद जो प्रोसीजर है वोड कुछ दिनों में आएगा कि हमको किस तरह से अपना अकाउंट आईडी यानि जिसे जो अधार से लिंप किस तरह से करते हैं वो सेवा सिंदु में आपको डिटेल दी जाएंगी कुछ दिन बाद करना गॉर्मन इस्यूस गैडलाइन फ्री एलेक्रिसिटी अंडर दा ग्रोह जोती स्कीम दा जो स्कीम है यह सिर्फ घरों के लिए हाउस के लिए कोई commercial shop के लिए commercial activity के लिए commercial जो भी है आपका चाहिए वो offices हो या hotel हो दुकान हो shops हो उनके लिए applicable नहीं है यह सिर्फ घरों के लिए applicable है जो कि 200 unit तक आपको free service दी जाएगी free उसके अलावा और देखिए आप not applicable for commercial usage during billing extra usage bills will be given to customers excluding free units यानि अगर आपने 200 unit से ज़्यादा unit जलाया है यूस किया है तो 200 unit minus कि जितने भी extra unit है additional उसका सिर्फ बिल आपको दिया जाएगा और देखिए it's under scheme zero bills will be given to the customer if units are less than eligible units under the scheme और आपको zero bill दिया जाएगा अगर आपने 200 unit या उससे कम unit अगर जलाया है मन्त में तो आपको zero bill दिया जाएगा यानि जिसमें amount नहीं रहेगा zero bill आपको दिया जाएगा registering at the savers in the portal is compulsory to avail benefits of the scheme यानि savers in the portal में आपको compulsory register करना होगा अगर आपको ये benefit लेना है customers must link their customer ID account ID to Aadhaar यानि जो customer ID account ID रहता है bill पर आपके वो आधार से link रहना चाहिए and remaining electricity balances till June 30 should be clear और जो balance आपका पुराना balance electricity का ये जून 30 से पहले clear करना होगा आपको आपको ये benefit होठाना है तो आपको previously जो balance है आपका क्लियर करना होगा और आपका आधार account ID से आपको link करना होगा कुछ दिन बाद उसका step-buster procedure आएका सेवा सिंधु में आप किस तरह से उसको link करेंगे किस तरह से registration करेंगे registration का तो simple है आप जस्ट सेवा सिंधु में जाके registration करके रख ले उसके बाद जो next procedure है government का जो guidelines आएंगी किस तरह से आधार account ID से link करना है वो हम देखेंगे कुछ दिन बात आएगा उसके related details तो आज के इस वीडिये में था बताने के लिए आपको कि government की जो guidelines है वो सिर्फ household के लिए है ना के commercial shops के लिए और आपको 200 unit तक free light bill free electricity दी जाएगी 200 unit के उपर अगर जलेगा तो आपको उसका bill दिया जाएगा 200 unit या उससे कम अगर आप जलाएंगे आपका मंध घर का unit electricity तो आपको बिल नहीं दिया जाएगा बमिक अपको यह मेरे छोठा सा वीडियो चाहा हाँ अनə आचा लगाता प्रीज लाइक शेयर और सम्सक्राइब अप warto we do जेज़ुक्षान को विताइग लगूना स्विट्या में इलेक्रिसिटी तो आपको बिल नहीं दिया जागा जेरो विल आपको दिया जागा तो उम्हेंद करताओं आपको इमारा चोटासा वीडियो चाहारा आप प्लिस लाइक शेयर और सब्सक्राइब को अब जैएग लग अगना सुल्यामे